हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज की ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। आपको सिर्फ ये वीडियो बिना स्किप करे एंड तक देखनी है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हमको इसके लिए प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सर्च करना है ICALLSCREEN के नाम से। जैसे ही ये ऐप आप देखेंगे, मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो आपको ये ओपन कर लेनी है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा। परमिशन के बिना ये ऐप काम नहीं करेगी, तो परमिशन आपको दे देनी है। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ ऑन करनी है वो परमिशन। उससे क्या होगा, आपकी परमिशन यहाँ पे एक्सेस हो जाएंगी और आप इसे यूज़ कर पाएंगे। क्योंकि दोस्तों आपकी यूआई यूज़ करने के लिए मोबाइल के इनको कुछ परमिशंस की ज़रूरत होती है, तो वो परमिशन आपको देनी पड़ती है। <clears throat> अब देखिए ये आ गया पूरा आईफोन का व्यू। आईफोन में जनरली ऐसे ही होता है, अगर आप देखा जाए तो कीपैड वगैरह जो भी आप कॉलिंग के लिए यूज़ करते हैं, कॉल कीपैड जो होता है। ओके दोस्तों, थोड़ा बहुत डिफरेंट होता हो तो कुछ कह नहीं सकते। ओके दोस्तों, बाकी कूल है, लेकिन वीडियो यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, अभी बहुत कुछ है इस वीडियो में जानने जैसा। ओके दोस्तों, अगर दोस्तों इन केस आपको कोई नंबर डायल करना है तो आप यहाँ से डायल कर सकते हैं nine eight three seven four six इस तरीके से। और जैसे ही आप नंबर डायल करेंगे तो काफ़ी कूल लगता है। ओके दोस्तों, ऐड करना चाहते हैं तो इसे ऐड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कॉन्टैक्ट में जा सकते हैं। कॉन्टैक्ट भी आपका बिल्कुल आईफोन की तरह इन्होंने प्रोवाइड कराया है, जो आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से देख सकते हैं ये कितना कूल लगता है। ये बिल्कुल नियाग्रा फॉल के नाम से जो बना हुआ है लॉन्चर, बिल्कुल वैसा इन्होंने प्रोवाइड कराया है, जो कि काफ़ी कूल है। कीपैड पे आप वापस जा सकते हैं। इसके अलावा रिसेंट में जा सकते हैं। रिसेंट में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीज़ें इन्होंने प्रोवाइड कराई हैं, जो कि काफ़ी कूल हैं, जैसे कि प्रोवाइड होती हैं आपको आईफोन में। ओके दोस्तों, फेवरेट में जाके आप फेवरेट में कॉन्टैक्ट को ऐड कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों मेन चीज़ की, जो इस ऐप की सबसे बड़ी चीज़ है, जिसे बोलेंगे सेटिंग। सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपकी वीडियो असली से स्टार्ट होती है। ओके दोस्तों, जनरल सेटिंग में आप जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे चलिए एक ऐड आ जाता है। इस ऐड को कुछ सेकंड के लिए देखना, फिर इस ऐड को इस तरीके से क्रॉस कर देना है। ओके दोस्तों, यहाँ पे slide to answer, slide to answer कहने का मतलब क्या है दोस्तों, आप स्लाइड टू आंसर करके कॉल को पिक करना चाहते हैं या कैसे करना चाहते हैं, कॉल बैक स्क्रीन चाहते हैं या नहीं, तो इन सब सेटिंग्स को आप ऑन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल है, जैसा कि आपको आईफोन में प्रोवाइड होता है। बैक आ जाते हैं। देन दोस्तों चेंज वॉलपेपर, वॉलपेपर आप चेंज कर सकते हैं कि कभी भी कॉल आए, ओके दोस्तों, तो किस तरीके का वॉलपेपर आपको चाहिए, या फिर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे, आपको जैसा चाहिए वो आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ यहाँ पे पेड हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा पेड वाले यूज़ आपको नहीं करने। पेड वाले यूज़ करने होते तो मैं ये एप्लीकेशन के बारे में आपको नहीं बताता। ओके दोस्तों, देखिए नीचे दोस्तों कितने कूल कूल आपको देखने को मिल जाएंगे वॉलपेपर, इनको आप यूज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कीजिएगा और सेट कर सकते हैं। इन केस आपके फ़ोन में ऑलरेडी कोई वॉलपेपर पड़ा हुआ है तो वो भी आप चूज़ फ्रॉम गैलरी से जाके यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो है ना काफ़ी कूल ये एप्लीकेशन। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों कॉल ब्लॉकर। दोस्तों कॉल ब्लॉकर एक ऐसी चीज़ है जो आपको मोबाइल की सेटिंग में मिल जाता है, तो यहाँ पे जाके भी आप उसे डायरेक्टली कॉल ब्लॉक कर सकते हैं। लेकिन कुछ फ़ोन ऐसे हैं जिनमें कॉल ब्लॉकिंग का ऑप्शन नहीं होता है, तो कि दोस्तों तो आप उन फ़ोन में जाके इस एप्लीकेशन को यूज़ करके कॉल ब्लॉकिंग ऑप्शन का फ़ायदा उठा सकते हैं। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं दोस्तों। अब दोस्तों चेंज रिंगटोन की बात करते हैं। चेंज रिंगटोन दोस्तों ये ऐड आ गया, चलिए इस ऐड को फिर से हटा देते हैं दोस्तों, क्रॉस किया। अब दोस्तों ये यहाँ पे खुद ही प्रोवाइड कराती हैं आपको कुछ रिंगटोन, इसमें से भी एक रिंगटोन पेड है, प्रीमियम है, उसको आप यूज़ मत कीजिएगा, बाकी आप यूज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कीजिएगा, उन्हें सेव कीजिएगा। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं दोस्तों। इसके अलावा आता है क्विक रिस्पॉन्स। क्विक रिस्पॉन्स क्या होता है दोस्तों, जैसे कि इनकेस आप बिजी हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप कुछ मैसेज सेट कर सकते हैं, जैसे कि can't talk right now, I will call you later, I am on my way, can't talk now, can't talk now, call me later, इस तरीके के मैसेज आप सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो कि क्विक रिस्पॉन्स की तरह कॉल करने वाले बंदे को पहुंच जाएंगे। ओके दोस्तों, कॉल अनाउंसर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है इस एप्लीकेशन का। ओके दोस्तों, कॉल अनाउंसर क्या है, यहाँ पे इनकेस आपके पास कॉल आती है तो आपको पता नहीं चलता है आप दूर हैं, तो दोस्तों आपके पास आपका फ़ोन नहीं है, आप दूर हैं, अपने फ़ोन आपके कमरे में ही है, आप चाहते हैं दूर रखा हुआ फ़ोन आपको बता दे कि किसकी कॉल आई है, तो ये सेटिंग आपके काम की है। ये आपको कॉलर का नाम बताएगी। ओके दोस्तों, ये सेटिंग आपको ऑन करनी है। अननोन नंबर है तो वो भी बताएगी। Announce in vibrate mode, vibrate mode पे अनाउंस करना चाहते हैं या फिर साइलेंट मोड पे, ये सेटिंग आप खुद ऑन कर सकते हैं। कितनी बार अनाउंस करना चाहते हैं, नंबर ऑफ साइकिल डाल सकते हैं आप, नंबर ऑफ कितनी बार आप उससे बुलवाना चाहते हैं। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल फीचर है। ओके दोस्तों, ये देख सकते हैं यहाँ पे सात बार तक आप कर सकते हैं मैक्सिमम। ओके दोस्तों, डिले चाहिए आपको अनाउंसमेंट में तो आप वो डिले भी डाल सकते हैं। ओके दोस्तों, लैंग्वेज सेट कर सकते हैं, जो भी आपको लैंग्वेज सेट करनी है, लैंग्वेज सेट करनी है। सेट से बिफोर, ये भी आपका एक ऑप्शन है जिसको आप चेक कर सकते हैं। तो काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन दोस्तों। से आफ्टर, ये भी आप सेट कर सकते हैं। स्पीच रेट क्या होना चाहिए, जिस हिसाब से बोले पिच क्या होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं इसको सेट करने से पहले और इसे सेव कर सकते हैं। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। डार्क मोड एक ऐसा फीचर है, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं इसे लाइट मोड पर तो लाइट मोड पे यूज़ कर सकते हैं, डार्क मोड पे यूज़ करना चाहते हैं तो सेव कर दीजिएगा, ये आपको डार्क मोड पे इस तरीके से दिखाई देने लग जाएगा। तो है ना काफ़ी कूल ये एप्लीकेशन, तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, काफ़ी कूल है। उम्मीद है मैंने आपको डिटेल में बताया होगा इस एप्लीकेशन के बारे में और आपको भली भांति समझ में आया होगा ये एप्लीकेशन कितनी अच्छी लगी है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।